पाने हो लग दखता तो मारा हां से दख्का मार दखता ता वहीं वाइरल हो रहे इस वीडियो के बारे में जब बीजीपी विधायक सुशील पिवारी से मेडिया ने पूछा तो उन्होंने बताया कि वैं पिछले सोला सालों से नर्मदा नदी में हर साल सवा लाख मचली छोड़ते आ रहे हैं मचली छोड़ने में मन को सांती और अद्बोत प्रसनता होती है कि हम मान नर्मदा को सोच रखने के लिए और किसी जल जीव को जीवन देने के काम हुंका रहे हैं इसलिए ये मचली मेरत तरम 16 वर से चोड़ते आ रहा हैं और इस काम को करने में में बड़ा प्रसंदता नहीं थे और इसके धानत में भी अनेक मानटाएं हैं उन मानटाओं को आगे मखान करने कि आवशकता नहीं हैं जलमें बेचरा करने वाले मचली उती हैं उसको अम लगातार 16 वर से चोड़ते आ रहा हैं अजये नथ पहनाके आप जो छोड़ते हैं अभी तक ऐसी नथ पहनाके कितनी मचली चोड़ी हैं लग लग सोलτι व्रस्य刃 हम चार पांच मचली ले हरफ जार चाफ होते हैं नत्व पहना के और उनत्व पहनाने की धारमिक मांता है शहने एक हूं जास करते हूं लोगों को भी ब्रेयर ये सबालागी मशली हम अभी आधा हम भर सा ये को रायपुर से राते हिं गों पर्पिनठ पीं ये उर। तो अमनों को राइपुर से सवालान मचली प्रतिवार से बलाते हैं, वो या तो सावन में छोडते हैं, या भर बैसाग के माहन में छोडते हैं, इस काम को गरंतर अमनों को राइपुर से हमारा कॉंटेक्ट हो, और उन से बलाके इन लोगी काम को आगे बलाते हैं. आज आपने मचली छोड़ी कितने तुले की नत पेनाई उसे अब वो इस विसाय को ना बोले तो ज्यादा अच्छा है क्योंकि उस जन्तु की जीवन की बात है लोग उस लालच में कहीं उसको नुक्सान ना पहुचाएं और निच्छत रूप से हमें सांती मिली है और नत पे अधायक सुशील तिवारी के बारे में कहा जाता है कि वे काफी धार्मिक है वे हर साल ऐसे ही दान करने और भंडारे के लिए जाने जाते हैं जबलपूर्से निउस के लिए हरीश दूबे की रिपोर्ट